मुख्यमंत्री नितीश्कुमार ने आज मुख्यमंत्री आवास में समीक्षा बैठक की धान अधिप्राप्ती को लेकर उन्होंने ये समीक्षा बैठक की है बिहार सरकार द्वारा पचास जार रुपए का इनामी नकसली पुलिस के हथे चड़ा है हाटकोर नकसली रेनु का कोड़ा और फुर रेनु कोड़ा ने अपने सशस्त दस्ते के साथ चकाई बिहार जासीडी चारकन के सीमावर्ती क्षेत्रों में कई भड़ी घटना को अंजाम देने के उद्देश से लगतार उसके सक्रियों होने की सूचना मिल रही थी बिहार के ही विभिन थानों में किसकांडो में इसके नाम थे तेरह जन्वरी को ही पचास जार के इनामी नकसली को गिरफ़तार किया गया था कोही एक बहुत बड़ी उपलब्दी हुई है बिहार पुलिस के जिसमें हार्ड कोर नकसली रेणू का कोड़ा और रेणू कोड़ा यह महिला नकसली थी उम्र करीब 35 से 37 वर्ष के बीच में इनके बारे में बिहार पुलिस कोई सूचना मिली कि अपने दस्ते के साथ में घूम रही है चकाई बिहार का और देवघर का जसीडी का इलाका है जार्खन का उसके बीच में सीमा वर्थी इलाके में किसी घटना करने के उद्देश से बिर्मन है मैं आपको बता दूँ कि फर्वरी 2022 में ही बिहार पुलिस मुख्याले के द्वारा इस महिला नकसली के बुरुद 50,000 रुपए का नगाद इनाम भुशित किया गया यह हार्ड कोर नकसली जो है रेणुका कोड़ा यह प्रतिबंधित जो बैंड और्गनाइजेशन है CPI महवादी उस संगठन के जोनल कमेटी मेंबर के पद पर काररत बताई जाती है और यह बिहार जहरकंड सीमान जोन कमेटी है और उसमें यह सुल्तान गयन साब जोन की सेकरेटरी पता ही गई है जैसे उस छेतर में कार रहे है करीब 21 कांडो में यह 21 नकसली कांडो में वांचित और आरूपित रही इसमें बिहार पुलिस और SSB की टीम के द्वारा एक किया गया और उसके बाद में इस हार्ट कोर नकसली को गिरफतार कर लिया इस प्रकार से एक पचास हजार की इनामी महिला नकसली को बिहार पुलिस ने 13 जन्वरी